नमस्कार मैं आलोगतिवारी आपका अपने शैनल पर स्वागत करता हूँ प्रिय दर्शकों आज हम आपको एक बहुत ही अध्मुति स्थान पर दर्शन कराने लेकर के चल रहे हैं जो कि एक पिकनिक स्पोर्ट के साथ साथ एक दर्शनी स्थल भी है जिसका नाम है सारा सोरो शुरषपुर जिले में इसीति यह बहुत ही रमणी इस्थल है यह 36 गड का एक प्रमुख परेड़न इस्थल माना जाता है तो आए हम आपको लेकर के चलते हैं सारा सोरो सारा सोरो जाने के लिए आपको चथिस गड़ के एक जिला जोकी सुरजपुर्जदे के नाम से जाना जाता है जिला मुख्याले से आपको सबसे पहले भही अथान आना होगा प्रतापुरोड पर जाते जाते आप सारा सोरो तक भूँच जाएंगे जो की 36 गड़ की एक प्रमुख नदी रिहंद नदी पर बना हुआ एक वहुत ही रमनीक इस्थल है आप सामने में देख रहे हैं उची उची पहाड़ियां इनी पहाड़ियों के मद्य से गुजरता हुआ यह रिहंद नदी एक अद्बुद नजारा लिये हुए आपके सामने प्रस्टूट है तो आईए इस इस्थान पर हम चलते हैं आपको दिखलाते हैं कि यह इस्थान कितना रमनीक है अब हम इस सफर पर चलते चलते अंततह सारा सोरों के निकट पहुँच चुके हैं और यह पार्किंग इस्थल यहाँ पर गाड़ी की पार्किंग करने के पस्चाथ हम चलेंगे मंदिर की ओर उस नदी की ओर इस स्थल का महत तो इसलिए भी अधिक बढ़ जाता है कि भगवान श्री राम त्रेता युग में वनवास के समय इस स्थल पर आए हुए थे उनका यहाँ पर मंदिर बना हुआ है हम उसी मंदिर की ओर इन सीडियों के माध्यम से चल रहे हैं और आपको प्रभुश्री राम का दर्शन कराते हैं इन सीडियों से आगे बढ़ते बढ़ते हम क्रमशः प्रभुश्री राम के मंदिर की ओर बढ़ते गए और यहां पर देख रहे हैं अनेक स्रध्धालूर प्रतिदिन आते हैं और हम अंततर प्रभूश्री राम के मंदर तक पहुँच चुके थे जो की प्राचीन मंदर दिखाई दे रहा है यहां पहुँचते साथ प्रथम द्वार पर हमें काली जी की प्रतिमा इस्थापित हुई दिखाई दी बोलिये काली मैया की जय प्रेम से बोलिये प्रभुश्री राम चंद्र की जय आप प्रभुश्री राम के चरण कमल का दर्शन प्राप्त कर रहे हैं तो अभी हम रिहंद नदी के बगल में भाई अथान ब्लॉक के अंतरगत सारा सोरो तक आ पहुँचे हैं और अभी हम बरतमान में भगवान श्री राम के मंदिर में आ पहुँचे हैं और यहां पर भगवान श्री राम का मंदिर कैसे बना क्यों बना उसके बारे में संपूर जानकारी हम यहां के पुजारी जी से जानेंगे, तो पुजारी जी से हम यहां के बारे में जानते हैं, यहां भगवार नाम क्यों आए, कब आए, कितने दिन रुके और यहां से कहा गए, तो पुजारी जी आपका नाम क्या है, आप यहां पर भगवान का सेवा कब से कर रहे तो यहां के बारे में क्या जानकारी है आपके पास भगवान राम क्यों आए थे यहां पर कब आए थे यह भगवान राम चंजी तो यहां से फिन चली नहीं तो यह यहां पर मतलब आपके कहाना है कि यहां पर एड़ दिन रहे थे तो यहां पर रुकने बाद यहां पर उंका मंदिर बनाया गया और आप लोग वगवान राम का पूजा कर रहे हैं उपकी सेवा कर रहे हैं यहां बहुत पुरातन सी द गहां सारा tatramणि सक्राणच उतनिश का नामा सारा है सब्सक्रायम सब्सक्तवया जूलएंद टता है सब्सक्स निंकरत करों जिदभले पुंसरोई दभले माता सत्रलोक है किर्पा से माता सत्र लोकील कि माता कर रहीं Eigen सबसब यूगे से यहां करे मिनम आता से पुजा पाट को इसे अवीजिन यहां तो राम चân आइन पट तозиज मेह ता बे रां मंदिर हुफने से तो यहां पर देखने से तो बहुत गहरा दिख रहा है, इनकी गहराई कितनी होगी नदीका? यह बहुत अथा गहरा है, अच्छा मतलब उसको नापे नहीं है अविताब? कोई पता नहीं लगा है सब की से लासक शासन भी यहां, यह बांधे बंकर अपर ही नहीं है इसी मंदिर में राम भक्त हनुमान जी भी विराजी थे, उनके साथ अन्य देवी देवताएं भी यहां पर इस्थापित है, साथ ही साथ अनेक प्रकार की जहाकियां भी यहां पर बनाई गई है और इन जहाकियों को बनाने वाले जो भी कलाकार हैं बहुत ही अद्बूत हैं, पूरी मूर्तियों को जीवन तरूप दे रखें हैं, यहां पर बहुत सारी जहाकियां आपको देखने को मिलेंगी, जो की प्रभुश्री राम मंदिर पर ही इस्थापित हैं माता सतियन सुयां तीनों देवों को बाल रूप में बना रखी हैं, इस जहाकि में आप देख रहे हैं कि भगवान श्री कृष्ण के पिता जी उन्हें यमुना पार करा कर रहे हैं, जन्म के समय ही उन्हें यमुना पार ले करके जा रहे हैं और इधर भगवान श्री कृष यहां पर भगवान भोले नात खड़े हैं आशिरवाद दे रहे हैं काली जी और भगवान श्री कृष्ण हनुमान जी द्वारा अहिरामण के चंगुल से प्रभु श्री राम लच्मण को छुडाना अहिल्या का उध्धार होना इस रखी जहांकिया यहां पर प्रस्तूत की गई हैं उसके पर साथ हम आगे बढ़ें तो आप देख रहे हैं कि केवट भगवान श्री राम लच्मण औ अपने गुरु का आदेश मानकर ताड़का का वध कर रहे हैं इस तरह से इस इस इस्थान के बारे में सारा सोरों के बारे में पुजारी जी से आपने सुना इस जगर के महत्तों के बारे में जाना अब हम यहां पर कुछ याद्रियों के मात्यम से भी जानते हैं कुछ दर् नमस्कार मैं कमरेश शर्मा, 36 ग्राम कड़ोरा जिला कुर्बा कर रहने वाला हूं, बहुत दुनों शे मैंने सिराम पक के द्वार कर सुना था, जहां मैं ग्राम सारा सोर आया हूं, मैंने देखा कि यहां प्रक्रिती से भरा मनुरम द्रिश्य है, जिसको देख कर मन गदगद हो गया है, शेराम जी का बहुत पुराना मंदिर है, जिसका दर्शन मैंने किया, मैं चाहता हूं आप शबी भी यहां आएं और यहां का दर्शन करें, यहां का मनुरम दिश्य का आप लोग घूम कर देखें, यहां का दिश्य बहुत ही मनुरम है, पिकनिक स्पार्ट है, ब इस मंदेर में माता दुर्गा अपने सभी नौ रूपों के साथ बिराजित हैं जैसा कि पुझारी जी ने बतायाकि माता सत्य लोकी यहाँ पर सत्यूक से ही प्रतिष्ठित cherry पूजित है इस्थापित है लोग यहाँ पर सद्धा पूर्वक माता सत्य लोकी कि नौ दुर्गा रूप में पूजन करते हैं माता सतलो की मंदिर से ही हम बगल में नजर घुमाये तो एक मंदिर जो की नदी के बीचों बीच एक टापू पर बना हुआ बहुत ही अद्भूत मंदिर दिखाई दिया उधर हम चल पड़े नमस्कार मैं राम सुजिल पांडे ग्राम रने का निवासी हूँ और सारा सोरो के बारे में कई बार सुना कई बार लोगों से चर्चा सुना इसके बाद मैं भी पहली बार आया यहां देखा बहुत अच्छा सुहावना साथ जगह है भगवान स्री राम जी बनवाद के समय आ आये हुए थे अब यहां प्रण का मूर्ती है और पक के निशान भी है इसे देखे तो बहुत मन खुस हुआ चाहता हूं कि सारे लोगी धराया देखें और यहां पिकनिक का भी एक अच्छा इस्थल है मंदिरें भी है धरना भी है यहां मंदिर इस नदी के ठीक बीचों बीच एक टापू पर इस्थित है सभी तरब से जलत हाराएं बह रही है और बीच में यह हम मंदिर इस्थापित है और हम उस मंदिर की ओर दर्शन के लिए निकल पड़े यहां नदी की गहराई अधिक होने के वज़़द से सेलफी डेंजर जोन घोसित किया गया है और बोड लगा दिया गया है कि आप यहां पर सेलफी न ले खतरा हो सकता है तो आप यहां पर जब भी आए अपने आपको सावधान रख्ते हुई यहां पर दर्शन करें जब हम उपर मंदिर तक पहुँच चुके तो देखे यहाँ पर दो मंदिर हैं उसमें माता गंगा विराजित थी आगे बढ़े तो देख रहे हैं कि भगवान भोले नाथ शिवलिंग के रूप में यहाँ पर अपने पूरे परिवार के साथ इस्थापित हैं यहाँ पर पहुँच करके भगवान भोले नाथ की अनायासी भक्ती महिमा मन में जागरित होने लगी हम भी भगवान भोले नाथ का पूजन किये अर्चन किये उनसे आशिरवात प्राप्त किये आप भी जब आईए यहाँ पर तो भगवान भोले नाथ का आशिरवात अवश्य प्राप्त कीजेगा भगवान भोलेनाथ अपने भगतों का इंतजार करते रहते हैं कि हमारे भगत हमारे पास आएं और हम उनसे मिलें इस तरह से भगवान भोलेनाथ आपको अश्रवात देने के लिए वहाँ पर विराजित हैं आप अवश्य आईएगा इस मंदिर में जाकर के माता गंगा एवं भगवान भोलेनाथ का दर्शन लाभेवमा शिरवात प्राप्त हुआ इस मंदिर में निरंतर भगतों का आवगमन बना रहता है लोग आते हैं जाते हैं माता गंगा और भगवान भोलेनाथ का शिरवात प्राप्त करते हैं मंदिर का दर्शन करने के पस्चात अब हम आपको ले करके चलते हैं पिकने की सपोर्ट की ओर जहां पर आप पिकनिक मना सकते हैं खुब मस्ति कर सकते हैं यहां पर रिहंद नदी अपनी पूरी चौड़ाई के साथ अपने पूरे चौड़े पाट के साथ बै रही है जहां कि जलधारा बिल्गुश स्वक्ष दिखाई दे रही है आप यहां पर पिकनिक मनाने भी आ सकते हैं यहां पर आने से इस इस्थल पर आने से एक पंथ दो काज हो सकता है प्रभू श्री राम के दर्शन हो सकते हैं जो क कि भगवाई श्री राम यहां पर बनवास के समय रुके थे उस इस्थल का आप दर्शन प्राप्त कर सकते हैं साथ ही साथ सपरिवार आ करके यहां पर पिकनिक भी मना सकते हैं तो आप यहां पर अवश्य आईए एक बार अवश्य आ करके इस स्थान का दर्शन लाव प्रा कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कि अजया को आवा एंग है आप यहाँ पर जब भी आएं तो जो पिकने की स्पॉट बना है वहाँ पर तो खूब मस्ती करें लेकिन जब आप मंदिर के समीप पहुचेंगे तो सतलोकी माता मंदिर और भगवान भुरेनात का जो मंदिर बना हुआ है वहाँ पर पानी बहुत गहरा है और उसे डेंजर जो उन घोसित किया गया है आप वहाँ पर बहुत ही सावधानी पुरवक रहिए का आप देख रहे ह अपने घर को प्रस्थान करें इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आप 36 गड़ के सुरजपूर जिले में इस्थित सारा सोरो का संपुण दर्शन संपुण भ्रमड किये यहाँ पर प्रभुश्री राम जी वनवास के समय आये थे उसका भी आप दर्शन किये अब मैं अधिक सदिक लोगों तक पहुचाई है जिससे की 36 गड़ के दर्शनी स्थलों का भी प्रचार प्रसार हो सके लोग यहाँ पर आए दर्शन करें दर्शन लाब प्राप्त करें और लोग यह भी जाने कि भगवान शरी राम वनवास के समय यहाँ पर आए हुए थे आब मु ग्रीजे खुएइट करें दिल झOल करें थे आए हुआ है झाल सी जाने किर आए हुआ है झाल है है